नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे ऐप के बारे में जिस ऐप से आप किसी भी डॉक्यूमेंट को फ़ोटो खींच के उसका pdf बना सकते हैं, उसमें pdf ऐड भी कर सकते हैं और बाद में अगर pdf पहले से pdf बना है उस pdf में एक और फाइल ऐड करना है, यानी कि एक और फ़ोटो या कोई डॉक्यूमेंट ऐड करना है तो उसको pdf के रूप में सेव कर सकते हैं या फिर ऐड कर सकते हैं। दोस्तों मैक्सिमम लोग ये करते हैं कि अपने मोबाइल कैमरे से उसका फ़ोटो ले लेते हैं और कहीं पे जाते हैं उसका प्रिंट आउट निकालते हैं, तो वहाँ पे दिक्कत ये आती है कि उस पर ब्लैक आना स्टार्ट होता है, जो एक्स्ट्रा जो किनारे किनारे pdf के अलावा कुछ और भी आ जाता है, तो प्रिंट होने पर ब्लैक ब्लैक आता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और, और इस ऐप के बारे में बताते हैं कि इस ऐप से कैसे कैसे किया जाता है और इस ऐप का नाम क्या है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों pdf बनाने के लिए Kaagaz Scanner को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे Kaagaz Scanner. दोस्तों पहले ये पहले से ही हमने इस ऐप को डाउनलोड कर रखा है, तो यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसको क्लिक करके सर्च करके यहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद हम ऐप को ओपन करेंगे। यहाँ से ऐप को ओपन कर लेंगे। दोस्तों इसमें एक और ख़ास बात यह है कि जब भी इस ऐप का यूज़ करेंगे तो इसमें कोई ऐड या कोई अलग से कोई ऐड एडवर्टाइज नहीं आएगा, ना ही इसमें वाटरमार्क देखने को मिलेगा। और दोस्तों यह जो सॉफ्टवेयर है ये बिल्कुल फ्री में है, इसका कोई कॉस्ट देना नहीं पड़ता है। दोस्तों इसमें पहले से ही कुछ फोल्डर बन के आते हैं, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है नोट, आईडी कार्ड और बिल। तो यदि आप चाहते हैं कि अपने नाम से कोई फोल्डर बनाना है तो यहाँ पे ऐड और फोल्डर पे क्लिक करेंगे और जिस नाम से फोल्डर बनाना चाहते हैं उस नाम से ये फोल्डर यहाँ पे टाइप करके, या हम चलिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिख देते हैं। डॉक्यूमेंट के नाम से हम एक फोल्डर बना लेते हैं, ठीक है। अब इस फोल्डर में हमें जो भी pdf बनाना है उस pdf को बनाना है तो पहले इस फोल्डर को ओपन करेंगे और उसके बाद pdf बनाने के लिए प्लस बटन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से किसी भी डॉक्यूमेंट का हम फ़ोटो क्लिक करेंगे और जितना डॉक्यूमेंट बनाना है उतने डॉक्यूमेंट का हम बारी बारी से हम फ़ोटो खींच लेंगे। उसके बाद इसका रिसाइज करने के लिए ऑप्शन आएगा, जैसे हम दो तीन क्लिक कर ले रहे हैं, ये तीन हमने क्लिक कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे साइज करने के लिए आ गया है। तो हम जैसे साइज जितना साइज चाहते हैं उतना साइज अपने हिसाब से इसे सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से, और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो दूसरा पेज आ जाएगा। इसको भी हम यहीं से एडजस्ट कर लेंगे, यानी कि बारी बारी से जो भी पेज हैं उन सभी को जितना आपको चाहिए उतना इसे सेलेक्ट करके उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद राइट और लेफ़्ट का भी ऑप्शन दिया हुआ है, इनमें से लेफ़्ट और राइट भी कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से इसमें मैजिक कलर दिया हुआ है, तो जो भी मैजिक कलर आप चाहते हैं, देखिए आप इस तरह से लाइट में है, ग्रे मोड में है, उसके बाद ब्लैक एंड वाइट में है, तो जो मोड आपको अच्छा लगता है वो मोड यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो हम यूज़ कर रहे हैं मैजिक कलर वन यूज़ करके, उसके बाद या फिर ओरिजिनल कलर में ही रहने देंगे, तभी भी आप अब जैसा आपको पसंद आता है वैसा कर सकते हैं। उसके बाद हमने मैजिक कलर में करके उसके बाद डन पे क्लिक कर देते हैं। ये हो गया है। उसके बाद यहाँ पे उसके बाद ये जो टिक दिया हुआ है टिक पे क्लिक कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये pdf वाली जो फाइल है ये तैयार हो चुकी है। अगर इस pdf फाइल को डाउनलोड करना है तो आप यहाँ से pdf में इसे इस pdf पर जैसे ही क्लिक करेंगे pdf ये पूरा बन के आ गया। उसके बाद यहाँ से डाउनलोड करके आप सेव कर सकते हैं। देखिए file file save to download folder, ठीक है, ये इस तरह से ये हो जाएगा। आप चाहते हैं कि एक एक डॉक्यूमेंट का अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं किस मोड में आप pdf मोड में डाउनलोड करना चाहते हैं तो pdf वाले पे क्लिक करेंगे, और जेपीजी में डाउनलोड करना चाहते हैं तो जेपीजी पे क्लिक कर देंगे, तो उसी मोड में आपकी गैलरी में यह सेव हो जाएगा। अब देखिए जो हमने अभी pdf बनाया है, इस pdf में हम चाहते हैं कि कुछ और भी ऐड करना, तो यहाँ पे प्लस वाले बटन पे क्लिक करेंगे और जो डॉक्यूमेंट को फिर से ऐड करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट को फिर से हम क्लिक करेंगे। देखिए पहले से तीन पेज इसमें इस pdf में था, अब दो और क्लिक किए हैं इसमें ऐड करने के लिए, तो प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इस पेज की साइज़ को हम फिर से सेट कर लेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट वाले बटन, नेक्स्ट वाले पेज को भी हम सेट कर लेंगे। देखिए यहाँ से सेट हो गया। उसके बाद मैजिक कलर जो भी आप ऐड करना चाहते हैं, जो भी कलर या ओरिजिनल पेज में ही रखना चाहते हैं तो ओरिजिनल पे ही रहने देंगे। उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। डन पे क्लिक करने के बाद अब ये देखिए ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं। उसके बाद ये टिक सही के टिक पे क्लिक कर देंगे। ये हमारा pdf बन के तैयार हो चुका है। ठीक है, अगर फिर से इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो फिर pdf पे क्लिक करेंगे और यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, इस तरह से डाउनलोड करके किसी भी इस फोल्डर को आप शेयर भी कर सकते हैं। जैसे शेयर करने के लिए आप यहाँ पे शेयर वाले बटन पे क्लिक करेंगे और शेयर एज pdf में शेयर करना चाहते हैं तो pdf में शेयर कर सकते हैं। उसके बाद जेपीजी में भी शेयर कर सकते हैं। तो हम pdf में शेयर करना चाहते हैं तो pdf पे क्लिक करेंगे। व्हाट्सएप पे या फिर अन्य किसी मैसेज के थ्रू या किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू से शेयर करना चाहते हैं तो उससे इसे शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से इस ऐप का यूज़ करके आप किसी भी डॉक्यूमेंट को फ्यूचर के लिए सेव कर सकते हैं या प्रिंट कराना है तो उस ऐप का यूज़ करके pdf बना के आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों यदि हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।